सवाल है कि हमारी जमीन पर किसी ने 26 साल से कबजा कर रखा है और मेरे पिताजी ने जो है यानि SDM को 1996 में प्रार्थना पत्र दिया था तो कोट के आदेश पर उसको कबजा करने से रोक दिया था केस चलता रहा 2002 में मेरा पिताजी का दियान थो गया और जो 1996 में कम्प्लेंड की थी उसका पेपर मेरे पास है तो बताइए सर यदी मैं दोबारा केस करूं तो मुझे नयाय मिलेगा मुझे क्या करना चाहिए मेरे पिताजी वा केस जितने वाले थे लेकिन उनका दिहान थो गया देखे अगर अभी फिलाल बरतमान में जो है अगर आप अगर बात करें कवजा कर लिया है कवजा को आप खाली कराना है तो उसके लिए अब आप SDM के पास केस ना करें वहां से उतना ज़्यादा benefit आपको इससे सम्मंदित नहीं मिलेगा तो इसलिए आप जो है न्याले का सहारा लें ठीक है और अगर आपका काखजात दुरुस्त है सारा तो उसको नहीं है तो उसको एकदम दुरुस्त कर लें काखजात जो है original काखजात त्यार कर लें और दस्ताबेज है है न सब कुछ है तो जरूर और दूसरा एक तो है कि उस समय का भी आपके पास complaint paper है मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें कोई ये जो है condition लागव का इसलिए कि आप सुरू से लग रहे है उस चीज़ के लिए ठीक है तो इसलिए ये जो है आपको संपत्ति जरूर व का रहा है कि आम उसमें कोई समधान देखे अगर किसी भी तरह का आपका लीज है लीज बना हुआ है तो फिर यहाँ पे कोई भी किसी भी तरह का समधान और इसलिए कि अगर agreement के थुरू सारा काम आपका हो रहा है तो यहाँ पे जो है कोई भी समधान नहीं हो सकता है कि इसल में आप कम से कम कुछ time period के लिए अपना जो भी है मौलत ले सकता है लेकिन अगर agreement जो है बनाया जाता है जमीन मालिक के तरफ से अगर कोई भी lease agreement वो इतरह से नियम परक्रिया के ताहद दिया जाता है तो फिर आपको वो चीद छोड़ना ही परेगा अगला सवाल है कि सर जी मेरा अंकल का जमीन है और जो है हिंसा खत्म हो गया था और उसने अपने बेटे के नाम से दीड कर दी हमने कोट में केस किया था और जो है यहाँ पर भी किया था तो वो जैसे कबजा करने लगे थे और ये बोल रहे हैं कि और ये बोल रहे हैं कि कमेंटमेंट का केस किया था और वो चल रहा है उसके बाद फिर जमीन बेच दिया मगर रजिस्ट्री में लिखा है कि केस चल रहा है और पुलिस भी कुछ नहीं करती है केस गभाही पे है क्या करें देखिए केस का जो भी है case को आपको इंजार करना चाहिए और मगर जो registry में जो है ये चीज तो असपस लिखा हुआ रहता है न कि वहाँ पे अगर किसी भी जमीन पे case नहीं चल रहा है तब ही registry करना है तो ये registry में जो है ये mention कर देना कि इस पे case चल रहा है तो ये तो सही नहीं लग रहा है ठीक है तो लेकिन फिर भी आपको जो है एक तरह से judgment पे विश्वास रखना चाहिए judgment आने के बाद उसके बीच में अगर कुछ भी illegal होगा ना तो सारा वो खत्म हो जाएगा अगला जो सवाल है कि ये पुझरे सर जी आपकी जो है सभी विडियो अच्छी होती है जिसके लिए धन्यवाद मेरा ये सवाल है कि मेरे दादा जी जो है बक्सिस नामा 2003 में किये थे हम तीन जो है भाई हैं एक भाई जो बालिक था दो भाई न वालिक तो मेरे जो है यहाँ पे पिता जी थे मेरे जो भाई और यहां पे संड़क्चक मेरे पिताजी थे मेरे भाई और मिलके 2006 में जमीन को लोगों को बेच दिया 2006 में अगर बेच दिया बिना मेरे जानकारी के कुछ जमीन में जो है वो यहां पे तो कुछ जमीन में जो है बालिक थे तो क्या वो जमीन वापस आप नवालिक थे या बालिक थे आपका जमीन वापस आ सकता है लेकिन इसके लिए आपको जो है अपने पिता के उपर हिस्से के लिए केस करना परेगा अगर पिता के दोरा भाई के दोरा जिनके दोरा बेचा गया है उनको अपने हिस्से के लिए जो है आपका अगर वो दादा की संपत्ती है पर दादा की संपत्ती है मतलब पिता अपने कमाई से उसको नहीं कर दें तो आप पिता के उपर केस पायल कर सकते हैं और अपना हक के लिए वो लड़ाई लड़ सकते हैं आप अपना हिस्सा को अलग कर सकते हैं ठीक है और वो बेशते हैं उस पे तो वो उस पे भी आप जो एक्षन ले सकते हैं अगर ततकाल में हो तो बिल्कुल एक्षन लेना ही चाहिए अगर आप उसके खिलाफ में संपत्ती है एक दो रुपी अगर नहीं होती है संपत्ती अगला सवाल है कि अरजेंट प्लेसर दो भाई के नाम से ख़दियानी जमीन है एक भाई के बनसजों ने मिलकर रोड साइड का नौक अठा का जो है वो प्लॉट दोजार साथ में सेल कर दिया बट उसके बदले मुझे दूसरा एक रोड साइड वाला प्लॉट में जो है हिसा दिया है ना उसके ततकाल उस बल पर जो है वह ताकत के बल पर वो लोग दिया हुआ जमीन वापस ले लिया पता लगा है कि किसी ने उन लोगों के साथ दिया है जो जमीन आप लोग जो है रजिस्टी किये उसका टाइम 12 एयर हो गया है अब आप लोग ने पड़िवार का बात है ना तो पड़िवार में जो है ये चीज को किसी भी तरह का मानिता नहीं होता मतलब एक तरह से पड़िवार में ये पर्तिकूल कबजा का तो कोई कॉंसेप्ट ही नहीं होता पड़िवार में कबजा क्या वो तो खुद मालिक है इस तरह से सारी संपत्ती में उसका हक है तो वहां से पर्तिकूल कहां से हुआ तो वो तो अनुकूल ही है तो उसको अगर 12 सा तो मिलेगा रही बात की वह बेश दिया गया हो बैक्ती उसको दाखिल खारी करा लिया और वह रोड साइड है और जिस समय बेचा गया उसमय भी और बिना किसी भी बटबारा के तो आज भी आप जो एक्षन ले सकते हैं मतलब अगर लड़ाई जाड़ी होगी तो आपका जीत होगा इतना आप समझ लें इसलिए कि आप उसमें हकदार हैं और अगर कोई illegal काम किया है तो उसका हार जो है अब ऐसा नहीं कि जो जमीन खरदा है उसके लिए प्राबधान नहीं दिया गया है कानून में उसके लिए भी प्राबधान है आगे हम किसी वीडियो में आएंगे special वीडियो बनाईए sir please मेरे पिता तीन भाई हैं और बाबा छोटे में सभी जमीन बाबा के नाम से है जो खड़िदे हैं तीनों भाई ने मिलकर पैसे दिये और बाबा अपने नाम पे लिखा लिए और सभी जमीन को जो है छोटे के नाम करने के बात करते हैं यहां तक कि ए एक जमीन कर दिये हैं हम लोग बहुत परिशान नहीं देखिए यहां पे सबसे पहली बात है ना कि अगर देखिए बाबा जो है ना तो बाबा का इंकम का क्या सरोत है सबसे बड़ी बात होती है न कि ऐसा नहीं होता कि बाबा जमीन लिखा लिए अगर मा लेता है दस लग की से लाए 10 लाग पिता कहां से लाए तो पैत्रिक संपत्ती को अगर बेच कर कोई भी या मानलत है जो income कर रहा है वो उसको पैसा दिया तो यह चीज़ तो आपको पूरूफ करना परेगा तो यह चीज़ है ना तो यह चीज़ अगर आप सोचेंगे कि अगर बाबा के नाम से जमीन है बाबा किसी को दे रहे हैं तो यहाँ पर किसी अधिकारी पर अगर सोचेंगे कोई आपका मदद करें तो अतना असान नहीं होगा इसलिए कि जो पावर न्यालय को दिया गया है तो वहाँ पर आपका मदद होई नहीं स पत्ती है वो अपने नाम पे रिष्टी करा है तो उस case में ऐसा अगर आप साबित करेंगे तो उस case में जो है ये आपको वापस असानी से मिल सकता है अगला सवाल है हेलो सर 1905 का खतियान है रजिस्टर टू पर दूसरे के नाम से अभी जमाबंदी चल रहा है मेरा जमाबंदी उस खाता में एक भी नहीं लिख रहा है कहता है कि रजिस्टर टू पर आपका एक भी नाम नहीं चल रहा हुआ इसमें क्या करना होगा देखिए अगर आपका 1905 का है और रजिस्टर से पहले जो है और अभी अगर आप देखते होंगा तो 1905 के बाद भी एक खतियान बना वो देखना होगा कि आप किस के नाम पर बना है और क्यूं बना है किस अधार पर बना है इसका पता आप चाहेंगे तो आप काडियले से लगा सकते कब से उसका जमेन उसके नाम पर हुआ तो नया खतियान भी जो है इनगर पूरा नाम नहीं है कुछ भी रिकर्ट नहीं आ रहा दूसरे का नाम है सारा कुछ उस खाता के सरा पर तब तो वो पूरा गरवरी है पूरा घोटाला बोल सकते है इसलिए सबसे पहले 1900 बाद के बा फाल लेते हैं यह तो सर ब्हाँ ऑन्ग्रेज के समय का था उसके बाद का जो सर बो भी आपको जरूर देक ना चाहिए अगला सवाल है कि सर मेरे साथ भी यही हृँ निजस्टाटर में Judith गेशी उसके बाद जमीन बेची थी 1973 में उसका बेटा दोबारा मेरे पिता जाशी से जमीन रिजिस्टी करवा लिया 2009 में क्या इस जमीन पर मेरा हक होगा प्लीज इसका जवाब जरूर दें देखे हम आपको बता दें अगर यहाँ पर सबसे तो सवाल है यही सर मेरे साथ यही हुआ मेरे पिताजी 1973 में जमीन बेची और 1973 में उसका बेटा जो है दोबारा मेरे पिताजी से रिजिटी करवा लिया दोजार नौ में इस जमीन पर जो है मेरा हक होगा देखे एक तरह से सबसे बड़ी बात करें कि मामला जो है 1973 का है बहुत पुराना मामला है जमीन बेची है और जिसको जमीन बेची 1973 में उसका दोबारा अगर मान लेते हैं रिजिटी करवाले 2009 में इस जमीन पर तो एक ती कानून में जाने के बादे के पैतरिक अगर संपत्ती होता है तो अगर बहुत लंबा समय हो गया तो उसमें थोड़ा चांस जितना समय बीचता है उतने चांस जो है वो कम हो जाते हैं इस बात का भी आपको थोड़ा सा ध्यान डखना होगा इसलिए ये जो है एक तरह से बहुत पुराना है पहले अगर पिताजी के दोरा बेचा गया तो कम चांस बनता है अगला जो सवाल है कि सर मेरे घर के बगल में जो है अनाबाद बिहार सरकार के नाम से प्लोट है रहती हो सकता है देखिए अब ही अब ये संभव नहीं है लेकिन अब अगर उसको 30 साल कबजा में रखते हैं तो सरकार पे जो है आप एक तरह से अगर बात करें यहां पे कि उतना ज्यादा आप समझ सकते हैं कि इसमें आपको बेनिफित नहीं है कि अगर वो अनाबाद बिहार सरकार है तो कभी भी अधिकारी अतिकर्मन के रूप में उसको चाहेगा तो खाली करवा सकता आसा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक जरू करते हैं चैनल को पहली बार देखने हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन उसको जब दबा लेजी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक कि लिजाएं